Hello everyone, welcome back to this channel. तो फ्रेंड्स, class-6thctet2024 का चैप्टर सेकंड है आखेट खाद्य संग्रह से भोजन उत्पादन तक। तो इसके बारे में हम पढ़ेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इसमें से जो क्वेश्चन आपके एग्जाम में बनेंगे वो हम इसमें पॉइंट्स देखेंगे। सो जल्दी से वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो शुरू कर लेते हैं। देखिए, आखेटक किसे कहते हैं? आखेटक खाद्य संग्राहक, ये क्या करते हैं? अ, खाने के लिए ये जंगली जानवरों का शिकार करते हैं, उनको कहते हैं आखेटक। ठीक है, जंगली जानवरों का ये शिकार करते हैं। मछलियाँ, चि-, अ, चिड़िया पकड़ते थे, अ, ये। ठीक है, फल, मूल, दाने, पौधे, पत्तियाँ, अंडे इकट्ठा किया करते थे। ये जो आखेटक थे ना, ये खाने के लिए क्या करते थे? शिकार करते थे जंगली जानवरों का, मछलियाँ पकड़ते थे, चिड़िया और जो पौधे और जो अंडे थे वो इकट्ठा किया करते थे। ये एक जगह से दूसरी जगह घूमते रहते थे ये आखेटक शिकार की तलाश में, और ये भोजन की तलाश में या शिकार करके जो है ये अपना जीवन यापन करते थे। और शिकार करके, अ, शिकार करके जाने वाले लोग भी जो है इनके पीछे पीछे जाया करते होंगे। जो इनके साथ साथ रहते थे वो इनके पीछे पीछे जाया करते होंगे। यानी वो इसमें बताया गया है कि किस तरीके से मनुष्य जो है शिकार करना सी-, अ, उसने सीखा है, कैसे, अ, शिकार करके उसने जो है लकड़ी जलाना, उसको पकाना, वो सब इसने मनुष्य ने किस तरीके से सीखा है। ठीक है, पेड़ों और पौधों में फल फूल अलग-अलग मौसम में आते हैं। आपको पता है जो फल फूल होते हैं वो अलग मौसम, अलग-अलग मौसम में आते हैं, इसलिए लोग क्या करते थे, तलाश में उपयुक्त मौसम के अकॉर्डिंग जो है वो अन्य इलाकों में घूमते होंगे। वा-, यानी वो, आ, ज-, जिस तरीके जैसे सीजनल फ्रूट कब होते हैं, है ना, कब लगते हैं, तो उसी मौसम के अनुसार जो है वो उस इलाके में जाते थे। लोगों ने अपने काम के लिए पत्थरों, लकड़ियों और हड्डियों के औजार बनाए थे। ठीक है, लोगों ने अपने काम के लिए पत्थरों, लकड़ियों और हड्डियों के औजार बनाए थे। कुछ औजारों का उपयोग वो क्या करते थे, फल फूल को काटने में अलग-अलग तरीके से वो औजार बनाते थे। कुछ होते थे जिससे फल फूल काटे जाएं, हड्डियाँ, मांस काटने, पेड़ों की छाल, जानवरों की खाल उतारने के लिए वो करते थे। और कुछ से भाले और बाण जैसे जो हथियार थे वो बनाए जाते थे। कुछ औजार से लकड़ियाँ काटी जाती हैं। लकड़ियों का उपयोग वो किसमें करते थे, ईंधन के रूप में, और साथ के साथ अपनी झोपड़ियाँ और औजार वो बनाते थे। कुछ औजारों का अवशेष आज भी बचे हैं, जहाँ बर्तन, औजार, इमारतों जैसी वस्तुओं के अवशेष मिलते हैं और उससे क्या कहते हैं, पुरास्थल, जहाँ पर ये अवशेष मिलते हैं। भीम बेटका ये मध्य प्रदेश में है पुरास्थल। इस पुरास्थल पर गुफाएं एवं कंदराएँ मिली हैं जहाँ पर ये लोग रहते थे और लोग इन गुफाओं में इसलिए रहते थे क्योंकि यहाँ उन्हें बारिश, धूप और हवाओं से राहत मिलती थी। और ये जो गुफाएँ हैं ये नर्मदा घाटी के पास है। कुरनूल गुफा में राख के अवशेष मिले। वहाँ पर जो अवशेष मिले इससे अंदाज़ा ला सकते हैं कि वो लोग क्या करते थे, आग जलाना वो सीख गए थे, है ना। वहाँ से जो अवशेष मिलते थे तो क्या करते थे पुरातत्वविद, ये जो इतिहासकार थे वो अपने अपने कंक्लूजन निकालते थे, अपने अपने व्यूज़ रखते थे कि हाँ लोगों ने आग जलाना सीख लिया होगा, इस वजह से वहाँ पर राख मिली थी। और आग का इस्तेमाल वो किस लिए करते थे? रोशनी के लिए। अपने मांस को पहले तो लोग कच्चा खाते थे, फिर वो सीख गए जब आग जलाना तो वो मांस भूनना वो सीख गए। खतरनाक जानवरों को दूर भगाने के लिए वो किसका यूज़ करने लगे थे? आग का, है ना। पूरा पाषाण काल, पूरा पाषाण काल किसे कहते हैं? पूरा यानी प्राचीन, पाषाण यानी पत्थर, जहाँ पर पत्थर के औजार बनाते थे। और पूरा पाषाण काल जो है 20 लाख साल पहले से बारह हज़ार बारह हज़ार साल पहले के दौरान ये माना जाता है। ये पॉइंट्स याद रख लेना, क्वेश्चन में पूछा जाता है। मध्य पाषाण मेसोलिथ, इसका समय जो है बारह हज़ार साल पहले से लेकर दस हज़ार साल पहले तक माना गया है। और इसके जो पाषाण होते थे, जो पत्थर होते थे, इस युग में छोटे होते थे आमतौर पर। और लघु पाषाण माइक्रोलिथ इन औजारों में हड्डियों या लकड़ियों के मुट्ठे लगे हंसियाँ और आरी जैसे औजार यहाँ पर मिलते थे। साथ साथ पूरा पाषाण युग वाले जो औजार हैं, जो पूरा पाषाण प्राचीन युग वाले जो औजार हैं, वो इस दौरान बनाए जाते थे। बारह हज़ार साल पहले दुनिया की जलवायु में बड़े परिवर्तन आए, यानी बदलाव आए और गर्मी बढ़ने लगी। इससे जो है हिरण, बारहसिंगा, भेड़, बकरी, गाय जैसे उन जानवरों की संख्या बढ़ी जो घास खाकर जिंदा रह सकते थे। ठीक है, इस काल में मछली भी जो है भोजन का महत्वपूर्ण स्रोत बन गई। इसी दौरान उपमहाद्वीप के भिन्न भिन्न इलाकों में गेहूँ, जौ, धान, अनाज प्राकृतिक रूप से उगने लगे थे, यानी नेचुरली उगने लगे थे। साथ ही वे यह भी सीखने लगे कि अनाज कैसे उगते हैं, कहाँ उगते हैं, कब पककर ये तैयार होते हैं, है ना। क्योंकि वो नेचुरली उगे थे तो फिर लोगों ने देख लिया कि हाँ किस कैसी मिट्टी में वो उगते हैं, कब उगते हैं, है ना, कब ये पककर तैयार होते हैं, कितने महीने उसको लगते हैं। तो धीरे धीरे वो क्या बन गए थे, कृषक बन गए थे। और सबसे पहले कुत्ते को जो है उन्होंने पालतू जानवर बनाया था। तो धीरे धीरे उन्होंने क्या किया था, लोग जो थे वहाँ के भेड़, बकरी, गाय, सूअर जैसे जानवरों को अपने घर के नज़दीक आने को उत्साहित करने लगे। ऐसे जानवर झुंड में रहते थे और ज़्यादातर घास खाते थे, है ना। उनको पालने लगे थे और जो है उनको अट्रैक्ट करने के लिए ज़्यादातर वहाँ पर घास उगाते थे। और धीरे धीरे इसी तरीके से वो पशुपालक बन गए, यानी वो जानवरों को जो है पशु को पालने लग गए थे।
लोगों द्वारा पौधे उगाने और जानवरों की देखभाल करने को बसने की प्रक्रिया का नाम दिया गया। लोगों के द्वारा पौधे उगाने और जानवरों की देखभाल करने को किसका नाम दिया गया? बसने की प्रक्रिया। आगे बढ़ते हैं, लोगों ने अनाज के भंडारण के लिए क्या किया था? मिट्टी के बर्तन बनाए, टोकरियाँ बनाई, फिर ज़मीन में गड्ढा खोदा। कृषकों और पशुपालकों के साक्ष्य जो है, यानी साक्ष्य होते हैं जो एविडेंस होते हैं, पश्चिमोत्तर क्षेत्र में आधुनिक कश्मीर और पूर्वी तथा दक्षिण भारत में पाए गए हैं। इनके जो एविडेंस हैं, जिससे हम पता लगा सकते हैं कि उन्होंने जो है खेती किस तरीके से सीखी और कैसे आ, मतलब कौन कौन से जानवर उन्होंने पाले, है ना। पुरा स्थलों पर झोपड़ियों और घरों के निशान मिले। जैसे बुर्ज होम जो है ये कश्मीर में है, वहाँ के लोग क्या कहते थे, गड्ढे के नीचे घर घर बनाते थे, जिन्हें गर्तवास कहा जाता है। और इसमें उतरने के लिए क्या होती थी, नीचे सीढ़ियाँ होती, जैसे ये गड्ढा हो गया और इसमें उतरने के लिए यहाँ पर सीढ़ियाँ होती थी और इसे उन्हें ठंड के मौसम में उन्हें सुरक्षा मिलती होगी। यानी हम इन एविडेंस को हम जब देखते थे तो उसके अनुसार, उनके अनुसार ही जो है हम अपने व्यूज़ रखते थे। आगे बढ़ते हैं, नवपाषाण युग में औजारों की जो धार है उसको अधिक पैना करने के लिए उन पर पालिश चढ़ाई जाती है। ओखली और मूसल का प्रयोग अनाज तथा वनस्पतियों से प्राप्त अन्य चीज़ों को पीसने के लिए किया जाता है। ओखली आपने देखी है ना, ओखली इस तरीके से ओखली होती है, मूसल होता है। इस युग के पुरास्थलों से मिट्टी के बर्तन मिले हैं। मिट्टी का उपयोग सॉरी बर्तनों का उपयोग चीज़ों को रखने के लिए किया जाता था। वे खाना बनाने के लिए गेहूँ, चावल, दलहन जैसे अनाज जो है वो आहार यानी भोजन का हिस्सा बन गए। इसके साथ साथ अब लोग कपड़े भी बुनने लगे थे। इसके लिए कपास जैसे आवश्यक पौधे उन्होंने उगाए। बहुजंगा लोग जो हैं मौसम के मुताबिक बदल बदल कर अपनी जीविका चलाया करते थे, यानी खेती किया करते थे। यह ईरान जाने वाले सबसे महत्वपूर्ण रास्ते बोलन दर्रे के पास एक हरा भरा समतल स्थान है, वह है मेहरगढ़, ठीक है, जहाँ के स्त्री पुरुषों ने एक जो है सबसे पहले जौ उगाना, गेहूँ और भेड़ बकरी पालना जो है इन्होंने सीखा था, ठीक है। आगे है, यहाँ विभिन्न प्रकार के जानवरों की हड्डियाँ मिली। इनमें जो है हिरण तथा सुअर जैसे जंगली जानवरों तथा भेड़ बकरियों की हड्डियाँ हैं। मेहरगढ़ में चौकोर तथा आयताकार घरों के अवशेष भी मिले। यानी वहाँ पर क्या होता था, जो पुरातत्वविद थे उन्होंने जो अवशेष मिले थे उनके बेस पर ही जो है उन्होंने ये लगाया था कि वहाँ पर ये इन्होंने जानवर पाले थे, है ना। इन जानवरों की जो हड्डियाँ मिली थी उनसे कि ये हड्डियाँ इस जानवर की हैं, और मेहरगढ़ में जो चौकोर आयताकार घरों के जो अवशेष मिले थे, है ना, इसमें चार या उससे ज़्यादा कमरे हैं और मेहरगढ़ की कब्रों में जो है मृतक के साथ बकरी को भी दफनाया गया और इसे जो है परलोक में मृतक के खाने के लिए रखा गया होगा। यानी वे मानते थे कि जो मृतक है उनको खाने के लिए चाहिए होता है तो उनके साथ बकरी को दफन करते थे। मध्य पाषाण युग जो है बारह हज़ार से दस हज़ार साल पहले का है और बसने की जो प्रक्रिया है उसका आरंभ हुआ था बारह हज़ार साल पहले। मेहरगढ़ में बस्ती का आरंभ आठ हज़ार साल पहले माना गया है और नवपाषाण युग का आरंभ दस हज़ार साल पहले। तो ये जो पॉइंट्स थे ये आपके एग्ज़ाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, इसी में से ही आपके क्वेश्चन बनते हैं सीटेट पेपर टू में। I hope you like this video. If you like this video so please do like, share and subscribe my YouTube channel. Till then, bye bye.